नमस्कार दोस्तों, मैं हूं harshitsingh, फार्मासिस्ट और ड्रग कंसल्टेंट। आपका एक बार फिर से स्वागत है SHIVNITA TV के इस वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही यूज़फुल हो सकती है मेरे सारे व्यूअर्स के लिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर कोई दवा एक्सपायर हो चुकी है तो उसको कैसे इस्तेमाल करना है, यानी कि how to use expired medicine. जी हाँ, ये बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप कि expire दवाओं को कैसे इस्तेमाल किया जाए। तो जैसे बहुत सारी दवाइयाँ लोगों के घरों में पड़ी होती हैं, वो अगर लंबे समय तक अनयूज्ड होती हैं तो वो एक्सपायर हो जाती हैं। तो क्या उसे फेंक देना चाहिए या फिर उसे इस्तेमाल कर देना चाहिए? मैं आपको बताऊंगा कौन सी दवाओं को आपको तुरंत ही फेंक देना चाहिए और कौन कौन सी दवाओं को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इमरजेंसी केस में आपको रात बिरात कोई समस्या हो गई तो आपके घर में कोई दवाइयाँ है, वो दवा एक्सपायर हो चुकी है, लेकिन आप इमरजेंसी केस आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप उस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। ये वीडियो पूरा देखें, ये वीडियो अंत तक देखें, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो सकती है। दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं कि जो दवा आप खा रहे होते हैं, जो उसमें एक्सपायरी डेट मेंशन की होती है, उसका मतलब ये होता है कि जो वो दवा है वो उस पीरियड तक बहुत ही ज़बरदस्त काम करेगी, यानी कि उस पीरियड तक वो अपने पीक पर रहेगी। अगर कोई दवा एक्सपायर डेट के अंदर तो मतलब ये हुआ कि वो दवा उस समय में बहुत अच्छा काम करेगी, लेकिन अगर दवा एक्सपायर हो गई तो वो दवा जहर नहीं बन जाती है। मैंने इससे पहले वीडियो बना रखी है, मैंने उसमें बताया है, आपको आज फिर बता दे रहा हूँ कि अगर कोई दवा एक्सपायर हो गई है तो वो दवा जहर नहीं बन जाएगी। उसके साथ क्या होगा, उसकी जो पोटेंसी होती है काम करने की वो घट जाएगी, थोड़ा सा घट जाएगी। उससे ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं, अगर दवा आप खा लेंगे तो वो दवा आप खाने से आप मर नहीं जाएंगे। अब मैं आपको बता दूं कि पहले की कौन कौन सी दवा का आपको इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है अगर वो दवा एक्सपायर हो गई है तो। सबसे पहली चीज़, अगर आप कोई हार्ट की दवा खा रहे हैं आपको उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप कोई बीपी की दवा खा रहे हैं, अगर दवा एक्सपायर हो गई तो उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप शुगर की दवा खा रहे हैं, दवा एक्सपायर हो गई आपको उसको तुरंत ही फेंक दें। ये कुछ, अगर आप किडनी की दवा खा रहे हैं तुरंत ही फेंक दें। अगर आप कोई भी न्यूरो की दवा खा रहे हैं, जैसे कि साइकेट्रिक दवा खा रहे हैं या फिर कोई और न्यूरो दवा संबंधित दवा खा रहे हैं, अगर दवा एक्सपायर हो तो आपको तुरंत ही फेंक देना होगा, क्योंकि क्या होगा, अगर आप expire दवा खाएंगे तो आपको अप्रोप्रिएट रिजल्ट नहीं मिलेगा। आपको पोटेंसी कम होने की वजह से आपको जो आपने दवा खाई वो आपको रिजल्ट मिलेगा। मान लीजिए आपको बीपी बढ़ी हुई है, आपने बीपी की दवा खाई, दवा एक्सपायर हो चुकी है, तो क्या होगा कि आपने बीपी की दवा खा तो लेकिन वो दवा काम ही नहीं करेगी। तो उससे क्या होगा कि आपकी जान पे जोखिम आ जाएगी। दवा खाने से आप नहीं मरेंगे, लेकिन दवा काम ना करने से आपको दिक्कत हो सकती है। सेम चीज़ शुगर के साथ में, सेम चीज़ और दवाओं के साथ में है। तो शुगर की दवाइयाँ, बीपी की दवाइयाँ और न्यूरो की दवाइयाँ, इन दवाइयों को आप अगर expire हो तुरंत ही फेंक दें, नई दवा ले आएँ। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सी दवा एक्सपायर होगी तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, जैसे कैल्शियम की दवा हो गई, मल्टीविटामिन दवा हो गई, आयरन की दवा हो गई, ये तीन दवाइयाँ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये दवा एक्सपायर हो गई तो आप स्वयं खा लें, लेकिन इनका इस्तेमाल आप पेड़ पौधों में कर सकते हैं। आपके घर में कोई छोटा मोटा गार्डन होगा या कोई भी बगीचा, अपने बगीचे के शौकीन है तो आप क्या करेंगे, कैल्शियम की दवा है आप उसको फोड़ करके पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर दीजिए और उसके बाद गमले में या जहाँ भी हो उसको आप किनारे किनारे उसको लगा दीजिए। सेम चीज़ आप आयरन साथ कर सकते हैं, सेम चीज़ आप कैल्शियम साथ में कर सकते हैं। तो आ, इन एक्सपायर दवाओं का इस्तेमाल आप पौधों में कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा सामान मिलेगा आपको। और कुछ दवाइयाँ होती हैं एंटी फंगल दवाइयाँ, जैसे कि फ्लूकोनाजोल हो गया, इट्राकोनाजोल हो गया, इन दवाओं को भी आप तोड़ करके, जैसे कोई दो, कुछ दवाइयाँ, कुछ पौधे होते हैं उसमें पत्तियों में कीड़े लगने स्टार्ट हो जाते हैं, तो उनके पत्तियों में आप रख, रख सकते हैं, उनके जड़ों में आप रख दें, इससे क्या हो, जो फ्लूकोनाजोल का एक्शन है वो बहुत अच्छा मिलेगा और पौधे जो है कीड़े जो पड़ रहे हैं वो ठीक हो जाएंगे। अब आते हैं कुछ दवाइयाँ, एक्सपायर दवाइयाँ हैं जो आप अपने ऊपर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि उसका इस्तेमाल इंसान भी कर सकते हैं, ह्यूमन भी कर सकते हैं। वो क्या होती हैं, जैसे कुछ टॉपिकल क्रीम्स होते हैं, जैसे कि मॉइस्चराइजिंग क्रीम हो गया, कुछ क्रीम होते हैं जो कि एंटी फंगल क्रीम होते हैं, कुछ क्रीम होते हैं जैसे आ, कुछ डस्टिंग पाउडर्स होते हैं। डस्टिंग पाउडर में अगर क्लोट्रिमाजोल मिला अगर वो एक्सपायर हो गया तो वो जहर नहीं हो गया, आप उसका इस्तेमाल अपने स्किन पे कर सकते हैं, उससे कोई फोड़ा फुंसी कोई दाना वाना नहीं निकलेगा। हाँ, थोड़ा सा उसका दस पंद्रह परसेंट एफिकेसी कम हो जाएगी, लेकिन आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको हल्का फुल्का टॉपिकल कोई इन्फेक्शन है तो आप हल्की फुल्की क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपकी स्किन में इन्फेक्शन है तो। अब सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ क्योंकि अगर आप आपके घर में कोई इमरजेंसी हो गई, आपका रात में पेट दर्द करने लग गया, आपको कोई दर्द हो रहा है, दवा आपके पास है लेकिन दवा एक्सपायर हो गई है, बाज़ार में मार्केट बंद हो चुका है, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं, लेकिन दर्द बहुत तेज़ हो रहा है, तो आप पेट दर्द की दवा खा सकते हैं, आप बुखार की दवा खा सकते हैं, आप कॉमन दर्द से एसिक्लोफेनाक पैरासीटामोल खा सकते हैं। ये दवाइयाँ आपकी काम करेंगी, आपको जो तेज़ दर्द हो रहा है उससे आपको कुछ आराम दे देंगी, लेकिन नुकसान नहीं करेंगी, ना ही ये जहर बन जाती हैं। तो ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना ही कि जो लोगों के मन में धारणाएँ होती हैं कि एक्सपायर दवा खा लेंगे तो आ, मर जाएंगे, दिक्कतें होंगी, वो सारा कुछ नहीं होगा। आप एक्सपायर दवा जो मैंने बताई वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर इमरजेंसी केस में है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं उसका। मैं एज अ फार्मासिस्ट आपको सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप जो डरते हैं वो चीज़ डरे मत, दवा एक्सपायर होने के बाद जहर नहीं बन जाती है। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आई हो। मैं ऐसी ही पूरी कोशिश करता हूँ पूरे एनर्जी के साथ में कि आप लोगों को तो कुछ वैल्यूबल कंटेंट दे सकूँ, कुछ ऐसी चीज़ें बताऊँ आपको जो आपके लिए यूज़ में हो। तो आशा करता हूँ कि मेरी ये कोशिश कुछ हद तक सफल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो ये चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मैं जो भी नए वीडियोज़ लाऊँ उसका अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।